नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Market Wanderer में। मैं हूं आपका दोस्त अशोक और आज मैं आप लोगों को लेकर आया हूं करोल बाग में Glassma Mirrors, जो कि डील करते हैं हर तरह के मिरर्स में। स्क्रीन पर आपको एड्रेस, फोन नंबर, इस जगह की सारी डिटेल मिल जाएगी, तो प्लीज़ आप उसे नोट डाउन ज़रूर कीजिएगा और यहाँ पर आकर जुड़िएगा ज़रूर। इंस्टाग्राम, फेसबुक अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो हमें फॉलो ज़रूर कीजिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करें और इस फैमिली का पार्ट ज़रूर बने। तो दोस्तों बात करेंगे यहाँ के ओनर से, देखते हैं किस तरह के यहाँ पे मिरर्स हम देखने वाले हैं, क्या प्राइस रेंज आने वाली है, कैसे कैसे वो आप तक पहुंचेगी। तो कोई भी वीडियो का पार्ट नहीं मिस करना है, वरना कुछ समझ में नहीं आएगा। तो अब चलते हैं और बात करते हैं यहाँ के ओनर से और लेते हैं सारी जानकारी डिटेल में। So let's go. दोस्तों मेरे साथ Glassma Mirrors से हैं मिस्टर विश्वास जी, जो कि ओनर है यहाँ के। बात करते हैं सर से और जानते हैं Glassma Mirrors के बारे में। Thank you so much sir, आपने अपना बहुत ही कीमती वक्त हमको दिया है। मैं जानना चाहूँगा आप लोगों ने कब स्टार्ट किया Glassma Mirror, आज कहाँ पर पहुँच गए हैं, किस तरह के प्रोडक्ट्स में डील कर रहे हैं, होलसेल रिटेल किस तरह का काम है, छोटा सा एक इंट्रोडक्शन।
जी हाय। देखिए, हम लोगों ने ये स्टार्ट किया था 2015 के अंदर और आ, हम लोग इसके अंदर अब काफ़ी काफ़ी वैरायटी के अंदर हम लोग मिरर्स बना रहे हैं, जिसके अंदर की इकोनॉमिकल रेंज से लेके और LED mirrors, 3D mirrors, wall murals, ये सारी की सारी रेंज है।
ओके
और काफ़ी अच्छी हमारे पास कलेक्शन इस वक्त अवेलेबल है, जैसा आप देख ही सकते हैं यहाँ शोरूम के ऊपर।
जी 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 होलसेल रिटेल दोनों मॉड्यूल में आप लोग काम करते हैं। प्राइस रेंज की मैं बात करना चाहूँगा, प्राइस रेंज कितने से स्टार्ट हो रही है, कितने तक जाती है, किस तरह के एक्सक्लूसिव आइटम्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं Glassma Mirrors के साथ?
जी देखिए, हमारी जो प्राइस रेंज है, जो बिल्कुल बेसिक रेंज है, जिसे हम स्टार्टअप कहते हैं, वो हमारा 450 रुपीज़ पर पीस से स्टार्ट हो जाता है।
ओके, इन रिटेल और होलसेल?
This is for wholesale.
अच्छा।
रिटेल के अंदर जो है वो, वो मतलब हम लोग मोस्टली ये वाले प्रोडक्ट्स हम लोग रिटेल नहीं करते हैं, हम लोग ये ज़्यादातर होलसेल ही करते हैं।
अच्छा, ओके ओके,
तो जो रिटेल के प्रोडक्ट्स हैं उसके अंदर हमारे पास जैसे एलईडी मिरर्स हैं और टू डी थ्री डी मिरर्स हैं, ये जो कस्टमाइज डिज़ाइनिंग होती है, ये सारे के सारे हम लोग रिटेल करते हैं और मोस्टली हमारी स्पेशलाइजेशन कस्टमाइजेशन के ऊपर रहती है।
राइट, वो retail. Okay okay, pan India product deliver हो जाता होगा, ऑब्वियसली बात है, आप इतने टाइम से काम कर रहे हैं।
जी।
बट ये ग्लास है, डैमेजेस के चांसेस मतलब इसमें बहुत ज़्यादा है, आपका भी नुकसान और पार्टी का नुकसान भी मतलब है इसमें कहीं ना कहीं। तो इंश्योरिटी क्या मिल पाती है? प्रोडक्ट आप इंश्योर्ड करके डिलीवर करते हैं, आ, किस कोई ख़ास तरह की पैकेजिंग वगैरह होती है प्रोडक्ट की या क्या है, कुछ जानना चाहूँगा।
जी देखिए, इसके अंदर पैकेजिंग पे बहुत ज़्यादा फोकस ऑब्वियसली करना ही पड़ता है because it's glass.
इसके अंदर हमारा जो पैकेजिंग का सिस्टम है वो टू थ्री टायर बेसिस पे रहता है। जनरली पहले पीस की एक आउटर पैकिंग बनती है जो कि इंडिविजुअल पैकिंग होती है, और उसके बाद उसको वुडन पैलेट्स के अंदर पैक किया जाता है और वो, वो उसके बेसिस के ऊपर वो हमारे कई कोरियर्स के साथ टाई अप हैं जो कि डोर टू डोर डिलीवरी देते हैं, तो वो हमारे यहाँ से पिकअप करेंगे और क्लाइंट एंड पे वो पहुँचा के देते हैं।
मैं चाहूँगा स्टार्ट करते हैं जहाँ से आपने स्टार्ट किया, जहाँ से ग्लासमा की स्टार्ट हुई, मैं चाहूँगा आप उन मिरर्स के साथ शुरू करें और धीरे धीरे फिर प्राइस रेंज के अकॉर्डिंग बढ़ते रहेंगे आगे की तरफ।
देखिए, सबसे पहले जो हमने स्टार्टिंग करी वो ये इकोनॉमिकल सीरीज से शुरू करा था। इसके अंदर हमारी ये इकोनॉमिकल एक सीरीज़ है जो जिसको हम लोग टुकड़ी मिरर्स कहते हैं।
ओके।
ये बेसिक है पीसेस हैं जो कि अराउंड छः सौ साढ़े छः सौ रुपये पर पीस की कॉस्टिंग में ये होलसेल पे बिकता है।
अच्छा, आ, ये इसमें रिटेल आप बिल्कुल भी नहीं करते हैं या कोई अगर चला आता है तो उसको दे देते हैं?
देखिए, कोई आएगा तो उसको कस्टमर को तो ना नहीं कर सकते, बट मोस्टली यहाँ पे जो ये इस सेक्शन में जितने भी पीसेज हैं ये सारे हमारे होलसेल के बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से ही हैं।
जी जी जी। ओके, ठीक है। और जो प्राइस रेंज आप मुझे अभी बता रहे हैं वो इस सेक्शन में होलसेल की है। रिटेल में अगर कोई खरीदना चाहेगा तो कितना डिफरेंस आने वाला है?
देखिए, अब ये तो डिपेंड करता है कि रिटेलर अब किस रेट पे या कौन सी मार्केट्स में बैठे हुए हैं, बट अप्रॉक्सीमेटली देखिए जो हमारे प्राइसिंग है उससे ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट का तो फ़र्क होगा ही होगा।
अच्छा, ओके।
जो रिटेल मार्जिन है इतना तो वो लेगा ही लेगा।
साइजेस की अगर मैं बात करूं तो जो आपकी इकोनॉमिकल रेंज हम देख रहे हैं, मैं चाहूँगा और भी दिखाएं, साइजेस क्या क्या आप आते हैं?
इसके अंदर जैसे एक रेंज आपने ये देखी है हमारी, इसके बाद एक रेंज इसके अंदर ये मोज़ैक की है।
ठीक है, ठीक है, ओके।
इसके अंदर जो है हर ग्लास को छोटा टुकड़ी को मोज़ैक बेवलिंग की जाती है और उसके बाद इसको पेस्ट किया जाता है।
जी जी जी,
बड़ा एक्सक्लूसिव पीस बनता है और प्राइस वाइज भी बहुत एक्सपेंसिव नहीं है। This is for about thousand rupees का एक पीस है ये।
ओके। साइजेस की मैंने बात करी सर, तो आपकी इकोनॉमिकल रेंज में साइजेस हम क्या क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं?
देखिए, इनके अंदर जो साइजेस हैं वो मैक्सिमम 18-24 चलते हैं, जैसे डेढ़ फुट बाई दो फुट कहते हैं। बट अगर कोई कस्टमाइज़ कराना चाहता है, कोई किसी को जैसे लंबा पीस चाहिए जो फुल, जिसको हम फुल लेंथ पीस कहते हैं, वो भी अगर लेना चाहते हैं तो वैसे पीसेस भी हम बनाते हैं इसके अंदर, जैसे एक पीस यहाँ पे लगा हुआ है।
जी जी जी। अच्छा, आ, जो मिरर में आपका ये पूरा
जी, ये जो पीस आप देख रहे हैं ये इसी का ही एक्सटेंडेड वर्जन है।
ओके
ये मतलब लॉन्ग रेंज है, जिसको फुल लेंथ जिसे वो कहते हैं, किसी ने साड़ी ड्रेप करनी है, कुछ भी ड्रेस करना है, तो this is a full range version. So ये भी इकोनॉमिकल सीरीज का ही पार्ट है, बट साइज बड़ा है इससे।
ओके, साइज बड़ा है, ठीक है। इसके बाद कोई और वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट आपके पास इकोनॉमिकल में?
इसके अंदर हमारे पास इकोनॉमिकल सीरीज में एक ये है जिसको हम क्रैकल सीरीज कहते हैं।
ठीक है,
तो इसके अंदर भी ये कार्विंग करके सारा पीस कटा हुआ था बनता है।
ठीक है।
ये भी अच्छा, काफ़ी अच्छा पीस है, काफ़ी बिकता है ये।
रेंज क्या रहती है इसकी वैसे?
ये अबाउट सिक्स हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का पीस है।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए, इकोनॉमिकल रेंज हमने आपकी देख ली है जहाँ से आपने स्टार्ट किया।
इसके बाद इसके अंदर एक ये, ये भी एक सीरीज है, आ, इसको क्रैकल सीरीज बोलते हैं हम लोग।
अच्छा, ये भी है, ओके। इस इस सीरीज को क्या कहा जाता है? ठीक है,
इसके अंदर जो मतलब जो टफन ग्लास होता है उसको ब्रेक करके और ये उसके अंदर कलरिंग इफेक्ट देके एंटीकिंग करके फिर इसको पेस्ट किया जाता है।
बहुत बढ़िया, ठीक है।
हमने होलसेलर्स के लिए तो एक रेंज देख ली जो आपने बनाई हुई है।
जी जी।
अब मैं बात करना चाहूँगा जो रिटेल में ढूंढ रहे हैं।
ये हमारा इस वक्त समझ लीजिए कि मेन प्रोफाइल है, मेन बिजनेस मॉडल हमारा यही है।
ठीक है,
इसके अंदर हमारे पास साइजिंग, क्वालिटी, जिसे कहते हैं कि वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स इसके अंदर एक बहुत सारे हैं, एंडलेस है।
एंडलेस है।
कुछ भी हम कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर कोई हमारे पास क्लाइंट आता है आर्किटेक्ट की डिज़ाइन लेके कि जी मुझे ये बनवाना है, या उसने कहीं पिंटरेस्ट या कहीं से भी एक्स वाई जेड इंटरनेट पे आपको पता ही है कि एक लाख डिज़ाइंस घूम रहे हैं। सो if he wants कि भाई मेरे को यही चाहिए तो we can get him, there is no problem.
Okay,
उसको कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना, मतलब he will get what he wants to.
that's very good. Let's start की प्राइस रेंज वगैरह क्या है, साइजेस कैसे अवेलेबल हैं, कस्टमाइजेशन तो आपने बता ही दिया है, इट्स एंडलेस।
देखिए इसके अंदर जो, जो बेसिक रेंज स्टार्ट होती है वो अप्रॉक्सीमेटली साढ़े पाँच सौ रुपये स्क्वायर फीट, छः सौ रुपये स्क्वायर फीट से स्टार्ट हो जाती है, जिसके अंदर की सिंपल टच है या डबल टच है, ठीक है, ये डबल लाइटिंग सिस्टम है इसके अंदर, ट्रिपल टच है इसके अंदर।
ओके, ठीक है
फिर इसके बाद एक स्टेज और अगर हम हायर जाते हैं, ये हमने बनाया जिसके अंदर की पूरा म्यूजिक सिस्टम है इसके अंदर।
ओके,
हाँ, इसी के अंदर म्यूजिक सिस्टम है, इसमें डेट, टेम्परेचर, वॉल्यूम एडजस्टमेंट, और ये ब्लूटूथ से कनेक्टेड है। इवन आप इसमें कॉलिंग भी कर सकते हैं इससे।
मतलब फोन कम पड़ गए थे सर जो आपने मिरर में भी ये ऑप्शन दे दिया।
जी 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 जी। सो इसके अंदर वाटरप्रूफ स्पीकर्स लगे हुए हैं। सो इसका जो साउंड सिस्टम है वो बहुत अच्छा है और क्वालिटी वाइज इसके अंदर टेम्परेचर, मतलब एवरीथिंग जो एक रिक्वायर्ड है वो सारा का सारा आप कनेक्टेड है इसके अंदर।
आ, आ, क्या स्क्वायर फीट के हिसाब से इसका प्राइस रेंज कोट करते हैं आप लोग?
देखिए ये जो, ये जो इस तरह के जो पीसेज होते हैं अप्रॉक्सीमेटली पंद्रह सौ रुपये स्क्वायर फीट के करीब कॉस्ट करते हैं, जिसके अंदर किट्स इतनी सारी लगी होती हैं।
अच्छा, okay. Warranty guarantee like you said कि ये you know काफ़ी अच्छे हैवी मटेरियल पे हैं, चल जाते हैं, बट पानी है, मॉइस्चर रहेगा बाथरूम में, ग्लास वहीं पे टिकेगा, फिर भी आप कहेंगे कि ये टिक पाएगा, मतलब वो गारंटी वारंटी हो पाएगी?
जी जी हाँ बिल्कुल, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। देखिए हम लोग one year on site warranty तो देते ही हैं। बाकी देखिए इसके अंदर आ, कोई ऐसा देखिए जो मिरर हम यूज़ कर रहे हैं वो सेंट गोबेन या मोदी का यूज़ करते हैं। सो वो एक बहुत डिसेंट क्वालिटी है, सिल्वर कोटेड मिरर है। So there is no problem at all.
नहीं, मैं खैर ग्लास की क्वालिटी को लेकर मैं सवाल नहीं उठाना चाह रहा, बट जो मैकेनिज्म है पीछे वो कहीं ना कहीं बाथरूम के मॉइस्चर से कहीं ना कहीं उसको थोड़ा बहुत तो इफेक्ट पड़ेगा। टाइम टू टाइम की बात कर रहा हूँ,
देखिए अगर जो नॉर्मली इसके अंदर एक अडॉप्टर मेन पॉइंट होता है, सो अगर ऐसी कोई चीज़ आती है तो अगर उस पर कोई वो दो तीन चार साल का ख़राब भी होता है तो वो रिप्लेसेबल है। ऐसा कुछ नहीं है कि उसमें आपको लग गया तो ख़राब हो गया तो कुछ नहीं हो सकता। अ, मतलब हम इसको इंस्टेंटली रिपेयर करा सकते हैं या कोई प्रॉब्लम आए तो चेंज हो सकता है।
मतलब बहुत ईजी है इसको रिपेयर।
हाँ, इसमें मतलब इसमें हमने जो अंदर जो सिस्टम बनाया है वो इतना प्लग एंड प्ले है कि अगर आप कहीं जैसे सपोजिंगली हम जहाँ अपना बंदा नहीं भेज सकते हैं, किसी ने बैंगलोर में लिया पीस, हम आप वहाँ सर्विस सेंटर नहीं है, हम उसको वीडियो कॉल के ऊपर वो उससे समझ लेते हैं प्रॉब्लम और उसको वो कंपोनेंट भेज देते हैं और इसमें सिर्फ क्लिप सिस्टम है, आप खोलेंगे, जो कंपोनेंट उसमें ख़राब है हम भेजेंगे, वो आप उसको सिर्फ क्लिप करेंगे, that's it, you are done with it. तो इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है कि जो प्लग एंड प्ले टाइप की ना हो, सब क्लिप सिस्टम पे बेस्ड है।
ठीक है,
कोई भी जिसको बेसिक भी नॉलेज है वो इसको कर सकता है।
वो भी कर लेगा। ठीक है सर, साथ में कंसोल वगैरह भी देख रहा हूँ, तो इसके बारे में मुझे बताइए थोड़ा।
जी, ये हम लोग जैसे जितना भी मिरर फर्नीचर है उसके अंदर हम डील करते हैं।
अच्छा,
सो, इसमें कंसोल्स हैं, सेंटर टेबल्स हैं, साइड टेबल्स हैं, बुक टेबल्स हैं, ये सारे के सारी चीज़ें हम लोग बनाते हैं।
I just want to know the price of this console.
See, this console particular one is for 24,000 rupees. Uh, this is all very exclusively done. If you can see, everything is all inverted inside, and this is all, all beveled pieces.
Transport GST वो अलग से देना पड़ेगा, packaging भी अलग होगी।
Transport and GST is obviously yes, packaging, because uh, for packaging again it depends कि अगर तो लोकल दिल्ली में जा रहा है तो वहाँ की जो पैकेजिंग है वो ईजी होती है और हम लोग यहाँ पे हमारे पास अपने सोर्सेज हैं, हम डिलीवर करा देते हैं। बट अगर सपोजिंग ले पीस बॉम्बे जाना है तो उस केस में हमारे को इसकी वुडन की हैवी क्रेट की पैकिंग करानी पड़ती है, तो उसका जो चार्ज होता है ऑन एक्चुअल बेसिस पे जो कॉस्ट होती है वो हम चार्ज करते हैं, और प्लस यहाँ से हम जो ट्रांसपोर्ट पे भेज देंगे तो जो उसकी लोकल वहाँ की जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो क्लाइंट को बेयर करनी पड़ती है।
चलिए ठीक है सर, थोड़ा सा आगे चलते हैं, प्रोडक्ट बहुत सारे हैं, मैं चाहूँगा आप आपके हॉट सेलिंग प्रोडक्ट्स तो मुझे दिखाएं दिखाएं, साथ में कुछ डिफरेंट आपने अभी रिसेंटली कुछ स्टार्ट किया हो तो वो भी ज़रूर बताइएगा, तो इसमें से कुछ बताना चाहें जो।
जी देखिए, ये सारे के सारे जो है ग्लिटर सीरीज़ हैं।
ओके
इसके अंदर जो है ये स्वारोवस्की डायमंड होती है, ये हम लोग फिल करते हैं।
ओके
ये सब थ्री डी पीसेज हैं, ये सब अंदर फिलिंग है, ऊपर मिरर, ऊपर ग्लास लगा होता है, एक्स क्लियर ग्लास है इसके ऊपर सारा, और साथ में मिरर की फिनिशिंग है।
ठीक है, साइज़ क्या रहता है इसका और प्राइस क्या रहता है?
देखिए इसके अंदर भी बहुत वैरायटी और साइजिंग जो है जनरली कस्टमाइज्ड होते हैं। जो मोस्टली टॉप सेलिंग जो जिसे कहते हैं जो साइजेस हैं वो जैसे थर्टी बाई फोर्टी टू, जैसे कि मतलब हम ढाई फुट बाई साढ़े तीन फुट हो गया, ढाई फुट बाई चार फुट हो गया, या दो फुट बाई तीन फुट हो गया, इस तरह के पीसेस काफ़ी रनिंग में है हमारे पास में। इसके अंदर अभी हमने एक नई चीज़ जो डिज़ाइन करी है वो ये है। ये देखिए, ये हमने आपको लगेगा कि बिल्कुल मार्बल है, बट एक्चुअली ये ग्लास है।
अच्छा, ये ग्लास फिनिश है।
जी ये ग्लास है, इसको मतलब ये मार्बल लुकिंग ग्लास है, तो हमने इसको भी यूज़ किया है इसके अंदर। सो इसकी एक बड़ी ब्यूटीफुल डिपिक्शन आती है। इसके साथ में इसका मैचिंग इधर कंसोल भी है, हाँ वो आपको मैं दिखाता हूँ।
ओके, अभी हम देखेंगे उसको।
तो उसके साथ ये जैसे आप एंट्री पे लॉबी में रखना चाहें तो वो बिल्कुल एक फील ये देगा कि भी मार्बल की फील देगा।
राइट,
ये मतलब जैसे इटालियन मार्बल है उसी की उसी की मतलब ये वर्जन है।
रेंज की मैं बात करना चाहूँगा, स्टार्टिंग प्राइस रेंज क्या आ जाती है फिर इसमें?
देखिए ये जो ये वाला जो प्रोडक्ट है ये ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ का है, और
ओके, इसमें साइज़ क्या है इसका?
इसका साइज़ है तीन फीट बाई तीन फीट का।
ओके, साइज़ छोटा बड़ा अगर हम करते हैं तो प्राइस रेंज ऊपर नीचे जाती
हाँ, क्योंकि देखिए अप्रॉक्सीमेटली जो इस प्रोडक्ट की प्राइसिंग है वो around twelve hundred rupees square feet के करीब है, तो वो अगर आप छोटा बनाते हैं या कोई और साइज़ लेते हैं तो जो मेजरमेंट है उसके हिसाब से आपको इसके चार्ज, या इसमें अगर आपको डिज़ाइन और लेना चाहते हैं कि उनको ये नहीं पसंद या कोई और डिज़ाइन का स्टाइल लेना चाहते हैं, सो वो मिक्स एंड मर्ज हम कस्टमाइजेशन में तो हम लोग एक्सपर्ट हैं, हम लोग कस्टमाइजेशन के अंदर हमें कोई इश्यूज नहीं है।
हाँ हाँ हाँ। कर ही लेते हैं राइट। आ, साथ में बहुत बड़ा मिरर है, इसको देखते हैं। आ, इसके बारे में मुझे थोड़ा सा डिटेल में बताइएगा, बहुत प्यारा पीस लगा मुझे।
ये जी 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 ये इसको हम लोग अपनी लैंग्वेज में अप डाउन मिरर कहते हैं कि इसके अंदर हमने जो एक लीफ है वो मतलब ऊपर की तरफ जा रहा है, एक नीचे इन्वर्टेड जा रहा है, और कलर कॉम्बिनेशन हमने ब्लैक और इसमें कॉपर का यूज़ किया हुआ है, लुकिंग ऑफ कोर्स सिल्वर ही रहेगी।
अच्छा, अप डाउन ठीक अप है एक डाउन। राइट राइट राइट। हाँ ओके।
और इसके अंदर भी अगेन कॉम्बिनेशंस बहुत सारे हैं, अगर कोई इसमें ब्लैक की जगह सिल्वर चाहे वो भी ले सकता है, anything, we have lot of colour mirror options, so customization again इसके अंदर हो जाएगी।
रोज gold anything
इसमें
पॉसिबल है। रेंज क्या जाती है फिर इसकी?
इसकी approximately thousand rupees square feet के करीब है जी।
थाउजेंड रुपीज़ स्क्वायर फीट के। ठीक है।
सो डिपेंडिंग अगेन कि जैसे वो क्या और चाहते हैं, अगर वो सपोजिंगली मार्बल चाहते हैं तो वो थोड़ा एक्सपेंसिव है, एंटीक चाहते हैं तो वो थोड़ा एक्सपेंसिव है, अगर सिर्फ सिल्वर कर देंगे तो थोड़ा सा प्राइसिंग नीचे आ जाएगी।
एक्सपेंसिव हाँ। ठीक है। ओके।
तो ये डिपेंड करता है क्लाइंट की रिक्वायरमेंट पे।
ठीक है सर, हमारे सामने बहुत प्यारे कंसोल के साथ तीन मिरर और लगे हैं।
इसमें मैं आपको एक ये पीस दिखाना चाहूँगा, इसको हॉलीवुड मिरर कहते हैं, वेनेशियन मिरर कह लीजिए या वैनिटी मिरर इसको।
अच्छा। राइट right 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 right.
ये आजकल बहुत कॉन्सेप्ट के अंदर है, ठीक है।
Okay.
हमने इसके अंदर इसको बहुत स्टर्डी बनाया है। ये सारा वुडन हैवी वुड है, Heavy would के ऊपर पीयू करा हुआ है और पीयू के ऊपर ये जो है लगे हुए बल्ब्स लगे हुए हैं जो कि काफ़ी अच्छी लाइट देते हैं।
Okay. अच्छा।
यहाँ पे इसमें पॉइंट भी है, अगर आपने कुछ कनेक्ट करना हो ड्रायर व्रायर, इसको अगर हम यहाँ इधर भी ले सकते हैं, कुछ लोग चाहते हैं, कुछ लोग चाहते हैं कि दिखे नहीं तो हम इसको नीचे भी कर सकते हैं, तो वो हमारे हाथ में, और अगर नहीं चाहिए तो वो कोई नेसेसरी भी नहीं है, सो वो हो जाएगा।
ओके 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 ओके। हाँ हाँ नीचे की तरफ। ठीक है।
सो इसके अंदर अगर आपको सिंगल कलर चाहिए सिंगल कलर आ जाएगा, आपको ये वाइट चाहिए तो वाइट लाइट, मतलब जो कॉम्बिनेशन आप लेना चाहें इसके अंदर आप इसमें ले सकते हैं।
रेंज की मैं बात करना चाहूँगा। अच्छा। और वो पॉसिबल। प्राइस रेंज किस हिसाब से है इसकी?
इसकी price range twelve hundred rupees square feet है।
ट्वेल्व हंड्रेड। रिटेल की प्राइस रेंज की बात हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं ना।
हाँ, रिटेल
होलसेल में इस तरह के आ, कोई लेता है, मतलब
वो, वो कम दुकानदार ही लेंगे, जैसे कोई किसी ने हमसे लिया और वो आगे अपने किसी, हाँ जैसे हमारे जो डीलर नेटवर्क है वो लोग अपने एक एक दो दो पीस, किसी ने नया शोरूम बना रहा है तो वो हमसे इस तरह के बहुत सारे प्रोडक्ट्स ले जाते हैं।
सेल आउट करना चाहता है ना। होलसेल के लिए मोस्टली आपकी जो इकोनॉमिकल प्राइस रेंज वाली जो वही चलती है, राइट?
हाँ, वो क्वांटिटी बल्क उसी में चलते हैं। ये तो सब शोरूम के पीसेज ही हैं। इसके अंदर अगर हम एक और ऑप्शन ये है कि थोड़ा सा इकोनॉमिकल, अगर हम इतना पैसा नहीं खर्चना चाहते तो हम इस पे आ जाते हैं।
ठीक है सर। हाँ तो ये राइट।
इसके अंदर थोड़ा हमने प्राइस कटिंग कर दी है।
हाँ
सो ये मतलब जैसे अगर बारह सौ रुपये इसको, क्योंकि इसमें बहुत हैवी फ्रेमिंग हुई हुई है, इस पर हमने मिरर के ऊपर ही दे दी है, लाइट्स लगा दी हैं, और सारी की सारी जो है टच के अंदर, टच से कंट्रोल्ड है, ठीक है।
जी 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 जी। लाइट्स लगा दी है। ठीक है, ऑप्शन इसमें भी है। ओके
सो लाइटिंग इफेक्ट इसके अंदर भी सफिशिएंट है, बट इसकी जो प्राइसिंग है वो आठ सौ साढ़े आठ सौ रुपये स्क्वायर फीट में आ जाती है।
हाँ। ओके ओके।
सो उससे ऑलमोस्ट वन थर्ड प्राइसिंग इसकी कम हो जाती है।
बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। पर ये भी अ, इसके अकॉर्डिंग मुझे लग रहा है काफ़ी अच्छा ही लगा, ऐसा नहीं है।
हाँ, बहुत, it's a very beautiful piece का पर्पस सेम सर्व करेगा, बट ये थोड़ा सा प्रोफेशनल यूज वालों के लिए है, जिन्होंने मतलब कोई शो में तैयार होना या घरों के पर्पस के लिए this is more than sufficient.
राइट राइट राइट। जी जी जी। आ, इसके बारे में बात करना चाहूँगा, बहुत प्यारा पीस है।
ये आ, ये भी एक कंसोल है, इसको हम ट्रिपल सी कंसोल कहते हैं।
Okay.
So these are all you know different different, ये आप देख रहे हैं, जैसे यहाँ पे भी आप दिखा सकते हैं।
हाँ, पीछे भी हैं काफ़ी रेंज। कंसोल्स की जो आपकी प्राइस रेंज है सर, वो कितने से स्टार्ट होती है और कितने तक जाती है?
देखिए कंसोल्स की जो रेंज है, जो बेसिक कंसोल्स है वो अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से स्टार्ट होते हैं and they go up to thirty thirty five thousand rupees depending कि वो किस तरह का कंसोल चाह रहे हैं, या उसमें कोई जैसे हम मेटल के कुछ पार्ट हम पार्टली मेटल पार्टली ग्लास में भी बना रहे हैं, या कोई एंटीक, जैसे ये इधर एक कंसोल है मैं आपको दिखाता हूँ, वो वो बिल्कुल एंटीक के अंदर बना हुआ है।
ठीक है, अभी देखेंगे। जी जी जी।
सो वो कंसोल्स जो है वो काफ़ी एक्सपेंसिव होते हैं क्योंकि वो एंटीक मटीरियल ही एक्सपेंसिव है।
बट आप इसमें प्राइस कैलकुलेशन कैसे करते हैं, क्योंकि साइजेस सेम रहते हैं, छोटे बड़े पॉसिबल हैं?
इसके, इसके अंदर मोस्टली जो साइजेस हैं वो कॉमन होते हैं। आ, जैसे इसका फोर फीट की इसकी लेंथ रहती है, सिक्सटीन इंचेस की इसकी ब्रेड्थ है और हाइट थर्टी टू इंचेस होती है।
क्या साइज रहता है? ठीक है। ओके।
ये इसका एक जनरल स्टैंडर्ड क्राइटेरिया है।
अच्छा।
बाकी अगर कोई कस्टमाइज करना चाहे तो अगेन वो पॉसिबल है। कोई अगर चाहता है भी उसका जगह कम है तो वो तीन फीट की करना चाहता है, या अभी पीछे कुछ क्लाइंट्स ने हमसे कहा था कि हमें इसकी हाइट उसको बहुत ज़्यादा चाहिए थी, कुछ पर्पज़ उसका भाई डेकोर के साथ उसने बनाना था, तो हमने उसको इस यही कंसोल को हमने हाइट उसके अंदर फोर्टी टू इंचेस करके दे दी थी।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा। ओके।
सो बट ये एक स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड एक ये है।
रेंज की बात करूँगा सर। अच्छा, अब मैं रेंज की बात करूँगा। जैसे ये रोज़ गोल्ड है, ये आपका एकदम ग्लास फिनिश में आता है, फिर ये डिफरेंट है, है ना? और ये आपका जो आप वो माल, मार्बल के लुक वाला जो है ना,
ये ब्लैक मार्बल है और वो ब्राउन मार्बल है। जी
प्राइस रेंज जो आती है वो कैसे कैलकुलेशन होने वाली है इन सब चीज़ों?
देखिए प्राइस रेंज जो मिरर के कॉन्सेप्ट्स के अंदर बने हुए हैं, ये तो एक्चुअली इसकी डिज़ाइनिंग में डिपेंड करता है कि डिज़ाइन कितना टीडीएस है और कितनी उसके अंदर लेबर या कितनी शीट मटेरियल की इन्वॉल्वमेंट हुई है। आ, हम लोग देखिए, हम लोग बहुत एक ट्राई करते हैं कि इकोनॉमिकली प्राइस करके चलें। आ, हम लोग ने यहाँ पे बहुत बड़ा शोरूम बनाया, लेकिन हमने अपनी प्राइसिंग को बहुत इकोनॉमिकली नीचे रखा हुआ है। हम कहीं हम लोग जनरली हमारा जो सिस्टम है वो कॉस्ट प्लस बेसिस पे है। जो हमारी कॉस्ट है हम उसमें एक डिसेंट मार्जिन अपना छोटा ऐड करते हैं और वो सेल कर देते हैं। सो, इसीलिए मतलब ये नहीं है कि हमने सबका कोई यूनिवर्सल प्राइस नहीं है। जो जैसे एक्सपेंसिव आई है कॉस्टिंग जिसकी, उसको थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, जिसमें हमें दो पैसे कम कॉस्टिंग आ रही है तो वो हम क्लाइंट को भी उसी अकॉर्डिंगली ऑफर कर देते हैं।
बहुत बढ़िया।
इस अगर हम इस कंसोल की बात करें तो ये अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ की कंसोल है जी।
वाह, बहुत बढ़िया है।
और अगर हम इस मार्बल की बात करें तो ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की कंसोल है।
ठीक है। और इसमें कलर वैरायटी जब चेंज होती है तो प्राइस रेंज में फ़र्क आता है?
हाँ, अगर इसमें जैसे इसमें एक वाइट वाइट मार्बल भी आता है, वाइट मार्बल थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता है क्योंकि वो मार्बल जो शीट है वही एक्सपेंसिव आती है, तो वो उसके अंदर ये दोनों का कॉस्टिंग सेम है।
ओके, सेम है। बाकी जैसे वाइट आएगा तो उसमें थोड़ा रेंज बढ़ जाए।
इन कलर्स में अगर वाइट मार्बल आएगा, जैसे वो एक जैसे सतवारियों पत्थर आता है, एक बिल्कुल हमारा उसकी तरह का एक आ, हम ग्लास में भी वो मटेरियल आता है, वो थोड़ा एक्सपेंसिव होता है, तो उसके अंदर जो प्राइसिंग है वो थोड़ी फ्लक्चुएट कर जाती है।
ओके। अच्छा सर, मिरर्स की बात करूं चाहे मैं कंसोल की बात करूं, इसमें ना आ, जो ट्रांसपोर्ट की बात आती है, जो आउटसाइड ऑफ दिल्ली खरीदने आ रहा है, उसके लिए कहीं ना कहीं आ, मार पड़ने वाली है, क्योंकि उसको जितने का उसका कंसोल या मिरर नहीं होगा उतना उसको शिपिंग चार्जेस, पैकिंग चार्जेस देने पड़ जाएंगे। तो क्या आप सजेस्ट करेंगे? आप सजेस्ट करेंगे कि आप अपने कन्विंस को लेकर आएँ और फिर ले जाएं?
देखिए बहुत सारे क्लाइंट्स हैं, दोनों ही मिक्स एंड मैच चलता है। अगर तो किसी ने सिर्फ मिरर लेने हैं तो मिरर की तो हम पैकिंग करके उसकी गाड़ी में भी दस बारह पीस अगर उसने जाने हैं ले जाता है। लेकिन अगर किसी ने, जैसे मेरे कुछ क्लाइंट्स हैं वो शोरूम अपना खोल रहे हैं, एक मेरा क्लाइंट है उन्होंने लुधियाना के अंदर शोरूम अपना बना रहे हैं, तो उन्होंने मेरे से कहा कि मुझे जैसे आठ दस कंसोल चाहिए, कुछ मिरर्स चाहिए, सारा कंप्लीट। उन्होंने कहा जी मेरे को इसका रेप्लिका बनाना है। तो अब उस केस के अंदर हमने उनको ये सजेस्ट किया कि हम लोग एक यहाँ से गाड़ी हायर करेंगे, तो वो बोलेरो गाड़ी है वो मिल जाती है, वो बहुत एक्सपेंसिव नहीं पड़ती है, सात आठ हज़ार रुपये चार्ज करती है यहाँ से लुधियाना तक के। तो हम यहाँ से उसको प्रॉपर पैक वैक करा के हम लोड करके उसको भेज देंगे। सो I think अगर हम देखें बीस पच्चीस आर्टिकल्स भेज रहे हैं तो पर आर्टिकल कॉस्ट तो कोई ज़्यादा आई नहीं है, तो वो वहाँ पे फिर भी वो एक डिसेंट प्राइस पे बेच सकते हैं।
बहुत बढ़िया। सर पीछे आपका ये लैंप रह गया, मैं चाहूँगा आप इधर आ जाएं।
जी जी
इसके बारे में बात करेंगे। आप इसमें भी डील करते हैं और इसको जलाकर दिखा सकते हैं, पॉसिबल है?
हाँ श्योर। ये आ, एक सेकंड, हाँ मैं एक सेकंड मैं अभी एक मिनट बोल बोल देता हूँ उसको।
अगर पॉसिबल हो तो। कोई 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 इशू नहीं, हम ऐसे ही देख लेते हैं। आ, इसके बारे में बता दीजिए।
जी ये आ, ये भी हमने सारा ग्लास के अंदर ही बना हुआ है।
ओके,
आ, ये लैम्प शेड्स बना रहे हैं, इसके अंदर हमारे कई सारे नए प्रोडक्ट्स भी और आ रहे हैं जो अंडर डेवलपमेंट है।
अच्छा,
एक तो जैसे ये अप्रॉक्सीमेटली थ्री फीट का साइज़ है, इसके अंदर हमारा एक सिक्स फीट का भी साइज़ आ रहा है जो कि स्टैंड अलोन पीस होगा, जो मतलब नीचे से पूरा ऊपर तक खड़ा होगा, and it will be a very beautiful piece.
राइट, अच्छा, Range range क्या ला रहे हैं इसमें?
ये जो इसकी प्राइस रेंज है, अगेन हमने इसको बहुत इकोनॉमिकली हम लोग प्राइस कर रहे हैं। सो अप्रॉक्सीमेटली अराउंड नाइन थाउजेंड रुपीज़ के करीब है कंप्लीट ये, और पैन इंडिया शिप होने वाला है डेफिनेटली।
वाह। और पैन इंडिया शिप होने वाला है ये भी?
इसकी जो पैकिंग होगी वो इसकी पैकिंग हम स्पेशल सी एन सी से फोम कटिंग करा के और उसके अंदर पैक होके जाएगा।
ओके,
सो the top ये अलग जाएगा और बाकी आर्टिकल जो है वो बेस अलग जाएगा।
और बेस वो अलग जाएगा।
सो इस तरीके से इसकी शिपिंग की प्लानिंग करी है हमने।
That's very good. चलिए बहुत बढ़िया। इन फ्यूचर हम आने वाले टाइम पे जब ग्लासमा में दोबारा विजिट करेंगे तो हम चाहेंगे कि और आपकी रेंज जो हो उसको कवर अप करें। मैं चाहूँगा इस सेट के बारे में बात करना चाहूँगा। तो सी बहुत प्यारा कॉम्बिनेशन है पूरा का पूरा, एक कह लीजिए सेट है, है ना?
जी जी जी
आ, कोई अगर मान लीजिए रिटेल में इसको लेता है, ठीक है, आ, तो ग्लास का प्राइस अलग होगा, इसका प्राइस अलग होने वाला है।
जी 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 इसके अंदर रिटेल के अंदर देखिए ये जो कंसोल है ये ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ का कंसोल है और अप्रॉक्सीमेटली टेन थाउजेंड रुपीज़ का ये मिरर कॉस्ट करेगा।
ठीक है,
सो थर्टी टू थाउजेंड रुपीज़ में he will get the complete console and I can assure कि उसको ये प्राइसिंग उसको किसी भी जगह नहीं मिलेगा।
नहीं मिलने वाली फॉर श्योर, ये तो मेरे को भी देख के लग रहा है।
सबसे ज़्यादा फोकस हमारा जो है वो फिनिशिंग पे रहता है।
राइट,
देखिए इस प्रोडक्ट इस ये सारे प्रोडक्ट्स के अंदर जो सारी गेम है that is about finishing.
वो फिनिश Finish
अगर आपके प्रोडक्ट के अंदर जो फाइननेस है, जो फिनिशिंग है, अगर वो है तो उसकी वैल्यू बहुत है, अदरवाइज उसकी वैल्यू जीरो है, वो कुछ भी उसकी वैल्यू नहीं रखती है।
वो अच्छी होगी तो फिर हाँ जीरो है। अच्छा, शिपमेंट तो हर जगह मिलने वाली है, पैन इंडिया हर जगह मिल जाएगी। टाइमिंग कितना लगता है? मतलब एक शिपमेंट आपका ए आपकी इस वेयर हाउस शोरूम से तैयार होके कहीं पे भी जा रहा है, कितना मिनिमम मैक्सिमम टाइम ले लेते हैं?
देखिए, अगर तो प्रोडक्ट रेडी है, उन्होंने रेडी प्रोडक्ट सिलेक्ट किया है तो तो about three to four days के अंदर जो है हम लोग यहाँ से पैक करके और ट्रांसपोर्ट पे या जिस जिस भी सोर्स से जाना है हम लोग उसको शिप कर देते हैं और I think maximum six to seven days में वो क्लाइंट के पास पहुँच जाता है। हाँ, अगर उसका कस्टमाइज्ड ऑर्डर है तो वो डिपेंड करेगा कि अगेन उसने जैसे सपोजिंगली इस तरह का कंसोल ऑर्डर किया, अब इसके अंदर अगर उन्होंने कहा जी कि मुझे कुछ चेंजेस चाहिए या कलर डिफरेंट चाहिए और कस्टमाइज मुझे बनाना पड़ा, तो इस तरह के कंसोल को मुझे बनाने में लीस्ट टेन टू ट्वेल्व days चाहिए।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा। अच्छा।
मतलब क्योंकि ये it's a very very difficult console, क्योंकि आप देख रहे हैं एक एक छोटा छोटा पीस जो है वो बेवल्ड हुआ हुआ है और कितनी फिनिशिंग इसके अंदर आ रखी है।
राइट, बहुत डिटेल। राइट राइट राइट।
सो इस तरह के पीसेस को बनाने के लिए मतलब least time is ten to twelve days for a piece.
मतलब जितना कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन होने वाला है उतना टाइम लगेगा। आ, सर ये जो आ, दो आपके, सर मैं चाहूँगा आप इधर आ जाएं, ये जो दो आपके मिरर विद कंसोल वाले प्रोडक्ट रखे हैं, मैं चाहूँगा इसके बारे में थोड़ी सी डिटेलिंग दे दीजिए।
देखिए, ये मिरर जो है हमने, अगर आप ध्यान से देखें, ये हमने इसमें एंटीक सिल्वर एंटीक मिरर यूज़ किया हुआ है, ठीक है।
ठीक है।
इसके अंदर ये जो स्पॉटिंग है ये एंटीक मिरर की है, ठीक है।
ओके।
सो ये एंटीक मिरर को हमने यूज़ किया है और आ, क्योंकि आजकल आर्किटेक्ट्स के साथ पे ये इस तरह के मिरर्स काफ़ी इन इन है, मतलब वो लोग काफ़ी रिकमेंडेशंस आती हैं हमारे पास, बहुत लोग इसको यूज़ करते हैं।
कितने इंटीरियर डिज़ाइनर्स वैसे आपके साथ जुड़ के काम कर रहे हैं?
देखिए, डायरेक्टली तो हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली अबाउट फोर्टी फिफ्टी इंटीरियर्स हैं जो कि हमसे मिरर्स के हमें ऑर्डर देते रहते हैं। लेकिन हमारा जो अभी भी मेनली जो हमारा जैसे कहते हैं मेन जो सेगमेंट है वो ग्लास के और जो होलसेलर्स हैं फर्नीचर वाले जो हैं, हमारा वो सेगमेंट ज़्यादा स्ट्रांग है।
अच्छा।
तो हम लोग बेसिकली उनको देते हैं और वो लोग आगे नेटवर्क पे देते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया ना हम लोग शुरू से होलसेलर रहे हैं, तो वो कहीं ना कहीं वो होलसेल का फंडा हमेशा दिमाग में रहता ही है।
जी जी जी। दिमाग में रहता ही रहता है, सही बात।
सो इसलिए हमारा अभी भी कॉन्सेप्ट यही चलता है कि हम लोग ज़्यादातर शॉपकीपर्स को सप्लाई करते हैं और वो फिर आगे जी हाँ अपने नेटवर्क पे या जो आर्किटेक्ट्स उनके यहाँ जुड़े हैं, तो हमारे को जो आर्किटेक्ट जो फीडबैक मिलती है वो क्लाइंट के थ्रू ही मिल जाती है।
आगे फिर रीसेल करते हैं। अच्छा।
भाई उस क्लाइंट का आर्किटेक्ट के साथ कनेक्शन है, उसने उसको डिज़ाइन दिया, वो हमारे पास आ गया, तो अल्टीमेटली बनाया हमने और हमें टेस्ट समझ में आ जाता है कि इस वक्त मार्केट में ये टेस्ट है, ये क्लाइंट आर्किटेक्ट को ये रिक्वायरमेंट आ रही है।
जी जी। अच्छा। क्या चल रहा है? ओके ओके।
सो वो एक इंटेलिजेंस इनपुट आ जाती है, उसके अकॉर्डिंगली हम अपने प्रोडक्ट्स को मॉडिफाई करते रहते हैं टाइम टू टाइम।
मैं चाहूँगा इनकी प्राइस रेंज आप बता दीजिए, फिर इस तरफ एक सेगमेंट है उसको कवर अप करेंगे।
देखिए, इनकी इसकी जो प्राइस रेंज है जी, इसकी अप्रॉक्सीमेट प्राइस रेंज वही बाईस तेईस हज़ार रुपये के बीच में ही रहती है, डिपेंडिंग अगेन कि इसके अंदर कलर कॉम्बिनेशन उसने कैसे लेना है या क्या लेना चाहता है।
विद कंसोल जो है प्राइस। ठीक है ठीक है।
ये जो एंटीक मिरर जिसमें हम यूज़ करते हैं, इसकी जो प्राइस है ये फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ की है। अगर इसको हम नॉर्मल रेगुलर सिल्वर मिरर में कर दें तो ये around twelve thousand rupees cost करेगा।
ओके ठीक है।
जी,
साइजेस की अगर मैं बात करूं तो साइजेस कैसे हैं?
साइजेस इसका जैसे जो है ये ये जो साइज़ अगर आप देख रहे हैं, ये साइज़ ढाई फुट बाई चार फुट का है। सो टेन स्क्वायर फीट इसका टोटल डायमेंशन है, इसका भी अप्रॉक्सीमेटली सेम ही है।
ओके। अच्छा।
और ये तो सब स्टैंडर्ड मैंने आपको बताई है कि four feet by sixteen inches by thirty two inches, ये इनके स्टैंडर्ड साइजिंग ही होती है मोस्टली।
ठीक है। आ, सर इस कंसोल के बारे में तो हम लोगों ने बात कर ली, ठीक है। बहुत बड़ा यूँ कहूँगा ये आपका
ये एक बहुत ब्यूटीफुल प्रोडक्ट है। आपने अगर अच्छे फाइव स्टार होटल्स या देखे होंगे तो वहाँ पे इसको वेनेशियन मिरर कहते हैं या पहले ज़माने में इसको मुगल आज़म भी कहा जाता था।
एग्जैक्टली राइट राइट
ये बड़ा मतलब समझ लीजिए कि सबसे पुराना हमारा जो काम आर्किटेक्चर जो इंडिया का है वो यही है।
राइट
बहुत टफ पीस होता है इसको बनाना। आज की डेट में इसके कारीगर ना के बराबर हैं, क्योंकि लोग सब मॉडी मूव मूव कर गए हैं इन सब चीज़ों पे, एलईडी पे।
अच्छा। Right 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 right
इस पीस को बनाने के अंदर ही कम से कम 20-25 दिन लग जाते हैं एक एक पीस को बनाने।
बीस पच्चीस दिन लगते हैं इस पीस को बनाने के लिए।
जी जी, क्योंकि ये जो पीस है ये ये सारा पहले क्लियर के ऊपर बनता है, क्लियर ग्लास के ऊपर ये सारा वर्किंग करी जाती है, जिसको we grouping कहते हैं।
अच्छा।
वो सारा ग्रुप बनाए जाते हैं और ग्रुप बनाने के बाद उसके ऊपर फिर सिल्वरिंग होती है, ठीक है।
ओके।
और उसके बाद फिर ये एक एक करके देखिए चेन के डिज़ाइंस हैं, ये सारे एक एक चीज़ जो है सब मैनुअली होती है।
जी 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 जी। मतलब इसकी अगर वैसे सच बताऊँ, इसकी अगर बारीकियाँ देखनी है ना तो आना पड़ेगा देखने के लिए, तो अब समझ में आएगा।
हाँ डेफिनेटली डेफिनेटली ये आ, मतलब इसको देखने में और मतलब वीडियो में देखने में या फोटो में देखने में और एक बारी आप पर्सनली देखेंगे तो मतलब जी।
मास्टरपीस है। फोटो में देखने में हाँ उसमें वो चीज़ फर्क तो आता ही है। सर साइज क्या रहने वाला है इसका और उस हिसाब से इसका प्राइस क्या है?
इस इस प्रोडक्ट का जो इसका जो साइज़ है ये thirty six inches by sixty inches है, मतलब तीन फीट बाई पाँच फीट का पीस है ये।
ओके वाओ
हाँ जी, और ये जो है इसका प्राइस रेंज अप्रॉक्सीमेटली पंद्रह सौ रुपये स्क्वायर फीट के करीब पड़ता है। इसमें भी again depending on the type of work, इसके अंदर जो रेंज है वो दो हज़ार रुपये स्क्वायर फीट तक भी जाती है और नीचे साइड पे बात करें तो हज़ार ग्यारह सौ रुपये स्क्वायर फीट पे भी आती है, जिसपे अगर हल्का कम वर्किंग हो तो कोई वर्किंग के ऊपर सारा जी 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 बिल्कुल एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
अच्छा। ओके ठीक है, जैसा काम वैसा दाम। <laughs> ठीक है। आ, ये इसके बारे में
ये जी ये मैं आपको उस वक्त हम डिस्कस कर रहे थे, ये गोल्डन एंटीक है। This is a very very beautiful and different colour.
right
और इस इस वाले एंटीक की जो है ना शेल्फ लाइफ भी बहुत अच्छी है। मतलब ये ऐसा है कि 10-20 साल कभी ख़राब नहीं हो सकता, मतलब इतना हाई क्वालिटी का एंटीक है।
अच्छा। अच्छा okay that's very good.
absolutely.
Price range क्या फिर इसकी?
इसकी जो प्राइस रेंज है वो थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ है।
अच्छा।
तो बिकॉज जस्ट बिकॉज कि ये जो एंटीकिंग है वो बहुत इसकी एक्सक्लूसिव है, तो शीट ग्लास इसका बहुत एक्सपेंसिव आता है।
ओके बहुत बढ़िया सर। पैन इंडिया प्रोडक्ट मिल रहे हैं, सबसे बड़ी बात ये है। आ, साथ में ही कुछ
जी ये एलईडी का है, ये ट्रिपल सेट है, तो ये तीन कनेक्टिविटी है, इसके अंदर डबल लाइटिंग सिस्टम है।
अच्छा ओके वाओ ठीक है।
So
Range, what is the range of this product?
Range approximately इसकी वही छः सौ रुपये स्क्वायर फीट के करीब है।
ठीक है।
सो, जो मेजरमेंट आती है इसका, जैसे इसका टोटल जो है वो टेन स्क्वायर फीट के करीब है।
Okay आप आप आरजीबी लाइट्स और नियॉन लाइट्स वगैरह मल्टी कलर लाइट्स भी इस्तेमाल करते हैं?
So around six thousand rupees का पीस करते हैं, सब करते हैं, इट्स ऑल कस्टमाइज्ड, जैसे जिसको जो जो चाहिए।
अच्छा तो उनके प्राइस रेंज वगैरह में क्या वेरिएशन है?
देखिए उनकी जैसे जो नियॉन लाइट्स होती हैं उनकी अप्रॉक्सीमेटली दो सौ रुपये स्क्वायर फीट के करीब प्राइस डिफरेंस होता है।
ठीक है।
इसके अलावा इसके अंदर डिफॉगर भी लगता है, जैसे जो मतलब हीट का काम करता है, तो वो भी आप किसी में भी इसमें भी ऐड करा सकते हैं, वो तीन सौ रुपये स्क्वायर फीट उसकी कॉस्टिंग ऐड हो जाती है।
हाँ राइट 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 राइट
तो उसके अंदर अगर जो ओस या कुछ भी जमती है तो वो मतलब जस्ट एक single touch of a button पे वो क्लियर हो जाएगी।
वो अपने आप
बिल्कुल
ठीक है सर, आपके पीछे दो अलग अलग चीज़ें रखी हुई हैं। मैं चाहूँगा उसके बारे में थोड़ा सा आप मुझे बता दीजिए, है क्या?
देखिए ये भी जो है हम लोग इसको हम डायमंड स्टडेड कहते हैं।
अच्छा,
तो इसके अंदर भी ये थ्री डी पीसेज होते हैं। अगेन इसके अंदर सारा डीप इनले अंदर ग्रुपिंग करके और उसके अंदर जो है स्वारोवस्कीज भरी जाती हैं और उसके बाद ऊपर प्लेन ग्लास लगा हुआ है।
ठीक है। कलर कलर की पॉसिबिलिटीज़ तो एंडलेस है ना?
हाँ, कलर की तो एंडलेस है। उसमें देखिए, इसमें कलर मिरर के अंदर हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली एट कलर्स अवेलेबल होते हैं।
अच्छा,
तो कौन सा कलर आपको चाहिए वो बॉर्डर के अंदर आप ले सकते हैं। लुकिंग तो ऑफकोर्स वही रखेंगे।
हाँ वो तो
और कई लोग अगर इसको डेकोरेटिव के पास पॉइंट ऑफ व्यू से लेना चाहते हैं तो वो इसके अंदर हम फिर सारा कलर मिरर यूज़ कर सकते हैं।
जी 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 जी
जस्ट ब्राउन कर दिया या कॉपर कर दिया, सो दैट वो लुकिंग नहीं रहेगा बट सिर्फ डेकोरेटिव के लिए काम कर सकता है।
ओके, लास्ट में, हाँ राइट।
जैसे ये पीस है, इस पीस को हम ये this is a decorative piece.
अच्छा
अगर आप इसको चाहें तो हम इसको मिरर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं कि इसके बीच में जो है इतने सेक्शन के अंदर हम इसको मिरर लगा देंगे और बाकी जो है आउटर रहेगा।
अच्छा, ओके।
ठीक है, सो कस्टमाइजेशन पॉसिबल डेफिनेटली।
कस्टमाइजेशन तो पॉसिबल हर एंगल से है, राइट?
और
अच्छा, इस तरह के जो आप वॉल के डेकोरेटिव प्रोडक्ट जो बनाते हो, आ, उसमें कस्टमाइजेशन कितनी पॉसिबल है? प्राइस रेंज कितने से स्टार्ट होकर कितने तक जाती है?
देखिए ये भी अप्रॉक्सीमेटली अराउंड 800 रुपीज़ स्क्वायर फीट की कॉस्टिंग के अंदर है।
ठीक है,
ठीक है, तो इसके अंदर आप कलर कॉम्बिनेशन जो आप चाहें, कॉपर चाहें, ब्राउन चाहें, वो कर सकते हैं।
ठीक है,
और जैसा मैंने आपको बताया कि अगेन सारी जो इसके अंदर जो गेम है इस पीसेस में या ये वाले भी जैसे पीसेस हैं, इन सब के अंदर जो है सिर्फ फिनिशिंग के ऊपर गेम है।
ओके।
ठीक है, अगर फिनिशिंग जो इसकी जो फिनिशिंग पार्ट है वो बिल्कुल एक्यूरेट होना चाहिए। ये आप देख रहे हैं कहीं पे भी जॉइंट्स हैं कहीं, या इसके भी आप देख रहे हैं, मतलब everything is like very perfectly done.
अगर वो अच्छा होगा तो राइट।
मतलब इसके अंदर आप अच्छे से अच्छे आदमी के लिए भी फ्लॉ निकालना बिल्कुल बहुत मुश्किल होगा उसे, मतलब।
सो, दोस्तों आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, जितना हो सकता है उतना शेयर ज़रूर करना है और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसा लगा। जो जो यहाँ पे आना चाहता है, इस जगह से जुड़ना चाहता है, आपको सारी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो प्लीज़ आप उसे चेकआउट ज़रूर कीजिएगा और यहाँ पर आकर जुड़िएगा ज़रूर। इंस्टाग्राम, फेसबुक अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो चैनल से जुड़े अपडेट्स के लिए आप हमें वहाँ पर फॉलो ज़रूर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और इस फैमिली का पार्ट भी ज़रूर बनना है। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों से लेना चाहूँगा अलविदा, मिलूंगा अगली बार एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप लोग रखिएगा अपना ख्याल। नमस्कार।